Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. आज हम केस हिस्ट्री इंटरव्यूज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। जब हमें आ, किसी का इन डेप्थ इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, डिटेल में इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, तो हम उसको केस हिस्ट्री इंफॉर्मेशन या केस हिस्ट्री डिटेल्स इंटरव्यू बोलते हैं। इनिशियल इंटरव्यू किस लिए होता है? इनिशियल इंटरव्यू होता है जब हम स्टार्टिंग में किसी के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं। उसके बाद केस हिस्ट्री इंफॉर्मेशन मतलब हम उसकी डिटेल में और आ, मतलब पुरानी हिस्ट्री से लेके अभी तक जो भी प्रॉब्लम उसको हुई है या जो भी उसके साथ एक्सपीरियंसेस हुए हैं उसके बारे में पता करने की कोशिश करते हैं। This type this is a type of structured interview. Structured interview हमने पिछले वीडियो में पढ़ा, जैसे कि वो फिक्स्ड होते हैं क्वेश्चंस, फोकस कहाँ पे होता है कि उसकी लाइफ की डिटेल्स के बारे में जानने की कोशिश की जाए तो हिस्ट्री ली जाती है उसकी, और डायग्नोसिस में बहुत काम आती है केस हिस्ट्री। एंड uh, इसके बारे में यहाँ इन्होंने डिस्कस किया हुआ है इश्यूज इन केस हिस्ट्री में। तो जैसे uh, आपने देखा होगा कि लॉयर्स होते हैं वो पूरा केस हिस्ट्री लेते हैं किसी का भी केस लड़ने से पहले, पुरानी बातें जानने की कोशिश करते हैं, पुराने एक्सपीरियंसेस उसके जो भी हुए हैं। वैसे ही मेडिकल प्रोफेशनल भी किसी के केस को आगे प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले, उसकी डायग्नोसिस करने से पहले उसकी केस हिस्ट्री लेते हैं। तो इसमें क्या है, हमें करंट स्टेटस का भी पता चलता है कि करंटली उसको जो भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, और हमें ये भी पता चलता है कि ये ये सब शुरू कैसे हुआ था, ये सब सिम्टम्स का कॉज क्या था, कैसे शुरुआत हुई थी। तो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन पता चलती है केस हिस्ट्री के through. The rapport is established while taking the case history. और केस हिस्ट्री लेते लेते आप क्या करते हो, एक रैपो फॉर्मेशन करनी शुरू कर देते हो। जब आप किसी की केस हिस्ट्री ले रहे हो तो आप उसकी डिटेल जानने की कोशिश कर रहे हो। अगर आप डिटेल जानने की कोशिश कर रहे हो तो आपको रैपो बनानी पड़ेगी, क्योंकि ऐसे सडनली कोई आपको अपनी केस हिस्ट्री नहीं बता सकता। तो अपने बारे में कुछ बताने से पहले, अपनी डिटेल देने से पहले आपको एक ट्रस्ट चाहिए होता है ना कि सामने वाले को जिसको आप बता रहे हो वो ट्रस्ट वर्दी है। तो इसमें डेमोग्राफिक इन्फॉर्मेशन दी जाती है। डेमोग्राफिक वो चीज़ें होती हैं जो आपके लिए, आपके बारे में फैक्चुअल चीज़ें हैं, जैसे एज, नेम, एड्रेस आपका, आपकी एजुकेशन, ऑक्यूपेशन, मैरिटल स्टेटस। और इसमें छोटी छोटी चीज़ों पे खासकर ध्यान दिया जाता है कि आप किस तरह के एरिया में रहते हो और कितने लोगों के साथ रहते हो, और ये सारी इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। आपके एक्सपीरियंसेस के बारे में पूछा जाता है। Next part is about the referral, मतलब आ, वो पूछा जाता है क्लाइंट से कि उसको रेफ़र किसने किया है, क्या वो क्लाइंट खुद आया है काउंसलर के पास कि उसको किसी ने रेफ़र किया है। फिर आ जाता है प्रॉब्लम। प्रॉब्लम के ऊपर बात करी जाती है। The sequence of for this purpose is in the order that complaints have started.
The sequence for this purpose is in the order that the complaints have started. मतलब ये सीक्वेंस इसका जो ऑर्डर है ना कि पहले आप एक जनरल इंफॉर्मेशन लो, फिर आप रेफरल के बारे में पूछो, ये एक ऑर्डर में है, ठीक है। और उसके बाद ये कह रहे हैं कि जो भी प्रॉब्लम है ना उसकी डिटेल लेने की भी एक सीक्वेंस होती है, जैसे आ, किस तरीके से प्रॉब्लम धीरे धीरे बढ़ी, क्या ड्यूरेशन थी, सिम्टम्स कैसे आने शुरू हुए, और डेवलपमेंटल ईयर्स से कैसे वो एक्सपीरियंस करता आ रहा है, कितनी डिफ़िकल्टी थी उसको उस टाइम पे, स्कूलिंग के टाइम पे, एजुकेशन के टाइम पे। By the time the counselor reaches this point, he is oriented to the kind of personality the person has. To utilize information constructively, this information is very important. तो क्लिनिकल इवैल्यूएशन होती है पर्सनालिटी के बारे में, क्योंकि पर्सनालिटी के ऊपर जिसे काउंसलर का ध्यान जाता है कि हमें इसकी पर्सनालिटी के बारे में भी थोड़ा बहुत देखना चाहिए कि किस तरह की पर्सनालिटी है ये। तो आ, फिर क्या होता है कि interviewer ask about the medical history, medical history पूछी जाती है। Psychologist may not be aware about the details of some of the serious physical illness. अब साइकोलॉजिस्ट अपनी मेंटल इलनेस के बारे में तो पूछ लेता है, लेकिन उसको फिजिकल इलनेस के बारे में भी पता होना चाहिए, इसलिए वो उससे मेडिकल हिस्ट्री भी लेता है, फिजिकल इलनेस के बारे में भी पूछता है, क्योंकि कई बार हमें फिजिकल इलनेस की वजह से साइकोलॉजिकली इम्पैक्ट पड़ता है, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन भी पता करनी ज़रूरी होती है। Next issue relates to the person's interest and attitude towards life, कि उसका इंटरेस्ट कैसा है लाइफ की तरफ, उसकी व्यू पॉइंट्स किस तरह के हैं, उसके पॉलिटिकल व्यूज़ कैसे हैं, उसके रिलीजियस बिलीफ सिस्टम कैसे हैं। उसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है एमएससी मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन। इसको प्रेजेंट स्टेटस एग्जामिनेशन भी बोल सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर एमएससी नाम से फेमस है। तो ये क्या है, हम एक मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन कर रहे हैं उस पर्सन का जो हमारे पास आया है काउंसलिंग के लिए। हम देख रहे हैं उसको कि वो जब आया है प्रेजेंटली तो उसकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, उसकी अपीयरेंस कैसी है, बात कैसे कर रहा है, स्पीच कैसी है, उसके थॉट प्रोसेस कैसा है, क्या वो कॉन्शियस है, क्या वो अवेयर है या वो कहीं लॉस्ट हो रखा है, क्या वो बोलते टाइम हिचकिचा रहा है, क्या उसकी अपीयरेंस ठीक लग रही है, बिल्कुल ही शैबी सी अपीयरेंस हो रखी है। तो ये सारी चीज़ें नोट करनी पड़ती है पूरा उस टाइम पे प्रेजेंटली वो किस तरीके से बिहेव कर रहा है और वो कैसे आया है, उस चीज़ को मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, इसको अभी आगे भी देखेंगे, इसका फॉर्मेट होता है। The important aspect is regarding pathology. The speech sample is mentioned. The examiner also asks specific questions to evaluate if the thinking, if the client is thinking normally. मतलब क्या क्लाइंट की थिंकिंग नॉर्मल है, क्या वो नॉर्मली सोच रहा है, ये सारी चीज़ें जानने के लिए उससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि उसको हेलुसिनेशंस हो रही हैं या उसको डिल्यूजन्स हो रही हैं। तो ये सारी चीज़ें एमएससी में जानने की कोशिश करी जाती हैं।
तो केस हिस्ट्री का फॉर्मेट कैसे होता है? तो आइडेंटिफिकेशन डेटा में पहले उसका name, sex, age, education, school, institute, जो भी उसका फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं, पूछा जाता है। और ये क्यों इम्पोर्टेंट होता है? क्योंकि देखो नेम का इतना ज़्यादा इशू नहीं है कि ये इतना नेसेसरी क्यों है नेम, लेकिन कई बार क्लाइंट नहीं बताना चाहता अपना नाम, तो उसको आप एश्योरिटी देते हो कि उसको कॉन्फिडेंशियल रखा जाएगा। हो सकते हैं कई बार बहुत ही फेमस प्रेस्टिजियस फैमिली या फेमस पर्सनालिटी या सेलिब्रिटी क्लाइंट हो, वो नहीं बताना चाहता हो, तो ये सारी चीज़ें भी होती हैं। कई बारी तो फेमस लोगों के नाम ऑलरेडी साइकोलॉजिस्ट को पता होता है, तो एक आपको श्योरिटी देनी होती है कि आप कॉन्फिडेंशियल रखोगे। सेक्स या जेंडर का पता होना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे कल्चर के हिसाब से भी देखना पड़ता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि अगर जेंडर स्टीरियोटाइपिंग की वजह से उस पर्सन को कोई प्रॉब्लम आ रही है। फिर एज इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी डेवलपमेंटल स्टेज पे उसको प्रॉब्लम आनी शुरू हुई है। एजुकेशन से ये पता चलता है कि क्या एजुकेशन की वजह से उसके थॉट प्रोसेस में कोई चेंज आया है, क्या उसकी रीजनिंग एबिलिटी या लॉजिकल रैशनल थिंकिंग में कोई चेंज आया है। स्कूल और इंस्टीट्यूट जहाँ पे भी वो पढ़ा है वहाँ पे उसका किस तरह का एक्सपीरियंस रहा है दूसरों के साथ, ये सब इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर आइडेंटिफिकेशन पहली स्टेज है। आइडेंटिफिकेशन के बाद प्रॉब्लम स्टेटेड बाय क्लाइंट, मतलब क्लाइंट जो अपनी प्रॉब्लम बता रहा है, तो प्रॉब्लम को ध्यान से सुनना है और प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करनी है कि वो अपनी प्रॉब्लम को जो भी बता रहा है वो किस तरीके से उसको फेस कर रहा है। इन्फॉर्मेंट कौन है जो क्लाइंट के साथ आया हुआ है, वो कैसे क्लाइंट के बारे में क्या चीज़ें बताता है, वो प्रॉब्लम को कैसे परसीव करता है। एक क्लाइंट होता है जो खुद झेल रहा है प्रॉब्लम, वो कैसे बता रहा है। दूसरा इन्फॉर्मेंट जो उसके साथ है, उसका फैमिली मेम्बर, उसका रिलेटिव या उसका दोस्त है, वो कैसे बता रहा है कि क्या प्रॉब्लम्स हैं। अदर्स मतलब और चीज़ें हो सकती है, जैसे क्लाइंट कहीं पे काम कर रहा है किसी कंपनी में, तो वहाँ की एनवायरनमेंट के बारे में हो सकता है, वहाँ से रिलेटेड कोई चीज़ हो सकती है, वहाँ का कोई और एम्प्लॉय हो सकता है। ड्यूरेशन ऑफ द प्रॉब्लम, कब से ये प्रॉब्लम वो फेस कर रहा है, कब से शुरू हुई है, इंटेंसिटी कितनी ज़्यादा है उस प्रॉब्लम की, कितनी ज़्यादा सीवियर है प्रॉब्लम। पर्सनल हिस्ट्री में फिर वही आ जाता है बर्थ एंड डेवलपमेंट। तो बर्थ एंड डेवलपमेंट मतलब कि उसकी बचपन से किस तरीके से डेवलपमेंट हुई है, क्या वो हर एक स्टेज को इजीली पास कर पाया है जो बचपन से लेके बड़े होने तक जो हमारी डेवलपमेंटल स्टेजेस होती हैं। स्कूल हिस्ट्री में उसका स्कूल में एक्सपीरियंस कैसा रहा, स्कूल एजुकेशन कैसी थी, स्कूल में उसको कभी किसी ने कोई बुली तो नहीं किया या कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं आई थी। मेडिकल हिस्ट्री में कोई चोट तो नहीं है पुरानी या कोई फिजिकल इलनेस तो नहीं है।
सोशल हिस्ट्री में आ जाता है कि उसकी कम्युनिटी के लोगों के साथ कैसी बनती है, उसकी इमेज कैसी है, दूसरों के साथ उसके रिलेशनशिप कैसे हैं, किस टाइप की सोशल सपोर्ट है उस पर्सन के पास। तो ये भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि सोशल सपोर्ट ना होने की वजह से भी कई बार बहुत मेंटल इलनेसेस होने के चांसेस होते हैं। फिर इमोशनल डेवलपमेंट में कि किस तरीके से वो प्रॉब्लम के साथ डील कर सकता है, तो उसकी पर्सनालिटी कैसी है, इमोशनली वो कितना स्टेबल है। Pre morbid personality, pre morbid का मतलब है बीमार होने से पहले वो आ, किस तरह की पर्सनालिटी थी उसकी, तो उसके क्या पहले क्या इंटरेस्ट थे, कैसा एटीट्यूड था, ये सब होने से पहले वो किस तरह का पर्सन था, वो कैसे कोप अप करता था अपने स्ट्रेस के साथ। क्लाइंट्स फैंटेसी लाइफ कि उसकी मोटिवेशंस क्या हैं, क्या वो फैंटेसाइज करता है किसी चीज़ को, क्या वो किसी चीज़ को पाने की इच्छा रखता है, या उसकी लाइफ में कोई डेप्रीवेशन है। तो सेक्सुअल ऑक्यूपेशनल हिस्ट्री आ जाती है इसमें। तो क्लाइंट कई बार ये सेक्सुअल कंटेंट के बारे में बात करने में इतने ओपन नहीं होते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे काउंसलर की स्किल चाहिए होती है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन वो कैसे क्लाइंट से लेता है। और ऑक्यूपेशनल हिस्ट्री किस तरह से वो ऑक्यूपेशन कौन से प्रोफेशन में वो है, कैसे काम करता रहा है, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। फैमिली हिस्ट्री में तो जैसे फैमिली में कौन कौन लोग हैं तो उनका रिलेशन, एज, एजुकेशन, ऑक्यूपेशन, तो ये इसको फैमिली कॉन्स्टिलेशन बोलते हैं। ये वर्ड आपको ध्यान रखना है, कॉन्स्टिलेशन मीन्स फैमिली में उससे रिलेटेड कितने लोग हैं। फिर अब देखो फैमिली हिस्ट्री एक अलग उसमें आ जाता है। अभी तक हम जो इसमें टॉपिक कर रहे हैं, मतलब एक जो हेडिंग हम अभी हम कर रहे थे इससे पहले आइडेंटिफिकेशन के बाद, वो पर्सनल हिस्ट्री थी। पर्सनल हिस्ट्री आती है यहाँ तक, सेक्सुअल ऑक्यूपेशनल हिस्ट्री तक। अब ये चौथी हेडिंग आ जाती है फैमिली हिस्ट्री, जिसमें फैमिली कॉन्स्टिलेशन है। फिर सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस भी इसी में आता है कि किस तरह का इकोनॉमिक स्टेटस है, कहाँ रहते हैं, कैसे एरिया में रहते हैं, इनकम कितनी है, मिडिल इनकम है, हायर इनकम है, रिलेशनशिप कैसा है अपने पेरेंट्स के साथ कैसा है, फैमिली मेम्बर्स के साथ कैसा है। Because it may happen that client perceive his parents in a misconstructed manner, तो वो अपने पेरेंट्स के बारे में कैसा सोचता है, घर में सपोर्ट कैसी है, तो ये सब चीज़ें जाननी होती हैं। फिर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप कैसे हैं फैमिली के साथ, फैमिली डायनामिक्स आपस में लोगों के साथ फैमिली में कैसे, जैसे घर में अगर पांच लोग हैं तो उनका आपस में कैसे बनती है, आपस में उनकी रिलेशनशिप कैसी है। फिर जो मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन की मैं बात करी थी, जो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो ये हर जगह ली जाती है, चाहे आप क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास जाओ, सोशल वर्कर, कहीं पे भी जाओ, ये चीज़ें बहुत ज़रूरी होती है नोट डाउन करना, ये इन्फॉर्मेशन जिसको हम एमएससी बोलते हैं। तो ये इंटरव्यू के टाइम पे कुछ चीज़ें आप पूछ के, इसमें क्या है कि कुछ तो डेटा आप पूछते हो, खुद आप ऑब्जर्व भी करते हो कुछ चीज़ें। तो MSE can also provide counsellor with helpful format for organizing objective observation of the client, data provided by the client, information in diagnosis and treatment.
तो इसका भी एक वो अपना फॉर्मेट होता है, इसमें क्या क्या चीज़ें होती है, जैसे बिहेवियर नोट किया जाता है कि क्या उस टाइम जो क्लाइंट है उसका बिहेवियर अप्रोप्रिएट था या नहीं था, किस तरीके से वो बिहेव कर रहा था, उसका एटीट्यूड किस तरीके से था, थॉट प्रोसेस कैसा था। तो one is assessment of these will tell us more about personality. Second and very important that it will also tell us if the person has any disorder of thoughts. तो कहीं डिल्यूजनल तो नहीं हो रहा था, कहीं वो ऐसी चीज़ें तो नहीं सोच रहा था जो डिल्यूजनल में आती हैं या जो नहीं है एक्चुअल में। स्पीच क्वालिटी कैसी थी, वॉल्यूम कैसी थी, टोन कैसी थी, परसेप्शन क्या उसकी, जो सेंसेस से रिलेटेड परसेप्शन है, क्या वो हेलुसिनेट तो नहीं कर रहा था। फिर हायर मेंटल प्रोसेसेस में इंटेलिजेंस फैक्टर आ जाता है। तो इसमें क्या होता है कि लेवल ऑफ इंटेलिजेंस देखा जाता है कि कितना इंटेलिजेंटली वो पर्सन रिस्पॉन्ड कर रहा है, तो जनरल लेवल ऑफ इंटेलिजेंस क्या है। फिर मेमोरी एस्पेक्ट भी चेक कर सकते हैं, तो इसमें आप कुछ टेस्ट वगैरह भी करके उससे या कुछ पर्टिकुलर वो यूज़ करके, परफॉर्मेंस प्रोसीजर यूज़ करके आप चेक कर सकते हो उसका मेमोरी। अटेंशन, अटेंशन में आ, कितनी स्पैन ऑफ अटेंशन कितना है, कितना ध्यान दे पा रहा है चीज़ों पे, कितना कॉन्सेंट्रेट कर पा रहा है। Insight mean the person understands of state, अपने बारे में कितना समझता है। देन साइकोलॉजिकल एग्जामिनेशन शुरू हो जाता है, जिसमें साइकोलॉजिकल टेस्ट यूज़ करते हैं हम। तो नेम ऑफ द टेस्ट, उसका raw score, this is raw not row, raw score होता है। फिर स्टैंडर्ड स्कोर होता है। स्टैंडर्ड स्कोर क्या होता है कि जो नॉर्म्स के अकॉर्डिंग स्कोर कितना होना चाहिए एक पर्टिकुलर पर्सन का, इस एज के पर्सन का, एज, जेंडर, ऑक्यूपेशन, इन सब चीज़ों के अकॉर्डिंग एक नॉर्मल स्कोर कितना है और इस पर्सन का स्कोर कितना आया है, ये दो चीज़ें होती हैं। फिर उनको कंपेयर करना, इंटरप्रेट करना। इंटीग्रेटेड नोट जो यहाँ पे लिखा है, इसका मतलब है कि जो इंटरव्यू लिया गया है उसका एक कंक्लूजन सा लिखा जाता है, समरी लिखी जाती है। देन डायग्नोसिस करा जाता है। तो डायग्नोसिस कैसे करते हैं, मैनुअल्स फॉलो कर सकते हैं आप, D S M, I C D, जो भी आप मोस्टली फॉलो करते हैं। तो जैसे इंडिया में आई सी डी ज़्यादा फॉलो होता है, तो आप एक मैनुअल होती है जिसमें सिम्टम्स दिए होते हैं, उसको जो आपके क्लाइंट के सिम्टम्स हैं और जो इंटरप्रिटेशन आई है आपकी उसकी साइकोलॉजिकल टेस्टिंग की, उन सारी चीज़ों से मैच करके आप डायग्नोस कर सकते हो कि उसको प्रॉब्लम क्या है। काउंसलिंग में ये इतना ज़रूरत नहीं पड़ती काउंसलिंग, क्योंकि एक नॉर्मल बहुत ही माइल्ड प्रॉब्लम्स के लिए होती है, क्लिनिकल प्रॉब्लम्स में इनकी ज़रूरत पड़ सकती है। In counselling different classification is use such as study problem, adjustment problem, negative self concept. तो काउंसलिंग में हम जनरली इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं, जैसे किसी को एडजस्टमेंट प्रॉब्लम है या किसी को नेगेटिव सेल्फ कॉन्सेप्ट है किसी का, तो इतना ज़्यादा हम उसको टेक्निकल टर्म्स में नहीं बोलते काउंसलिंग में, क्लिनिकल में ज़्यादा टेक्निकल हो जाता है। So with the help of the case history and MSc of the client this is diagnosed. और डायग्नोसिस करने के बाद बता रहे हैं प्रोग्नोसिस। प्रोग्नोसिस का मतलब क्या है, ये दो इंपॉर्टेंट वर्ड है, इनके बीच में आपको फ़र्क पता होना चाहिए। प्रोग्नोसिस का मतलब है कि रिकवरी के कितने चांसेस हैं। So there are few factors which are asset for recovery while some are negative. Counsellor considers good and bad factors, decide probability of recovery. तो कितने गुड फैक्टर्स हैं जिसके बेस पे आप रिकवर हो सकते हो, that is prognosis. Now counselling design, choice of therapy. After understanding all the essential aspects of the client's problem, this is the time to actually do the intervention. अब इंटरवेंशन मीन्स अब आप क्या चेंजेस करवाओगे उसके लाइफस्टाइल में, क्या करवाओगे जिससे उसकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। The problem the client is facing can be treated in different ways. ये काउंसलर का खुद का स्किल होता है कि वो किस तरीके से कौन सी थेरेपी यूज़ करके, कौन सी इंटरवेंशन यूज़ करके उसकी प्रॉब्लम को ठीक करता है, उसको कोप अप करना सिखाता है, डील करना सिखाता है। तो इस तरीके से केस हिस्ट्री मेथड काम करता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे साइकोलॉजिकल टेस्टिंग की। Thanks for watching.